हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आज मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट की अगली वीडियो, वीडियो पे वीडियो बनती जा रही है, पढ़ाई भी आप करते जाओ, एग्जाम्स आ रहे हैं, खूब पढ़ाई करो, वीडियो को दो बार, तीन बार, चार बार जितना प्रैक्टिस करना है करो, बहुत अच्छा रिजल्ट, राइट। आज की क्लास में जो टॉपिक पढ़ाऊंगा वो टॉपिक आपको पता ही है, मैग्नेटिक फील्ड ही चल रहा है। आज की क्लास में जो टॉपिक है वो अगेन मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है ड्यू टू, वंस अगेन वही सर्कुलर लूप, पुराना ही टॉपिक चल रहा है बेटा, सर्कुलर लूप की वजह से, बट पिछली बार सेंटर पे था, अब एक्सिस पे है, ये ध्यान रखना। अब सेंटर से बाहर है, लूप से बाहर है, एक पॉइंट पे है जो एक्सिस पे। बहुत अच्छा डेरिवेशन, थोड़ा सा टफ है, ध्यान से देखें, थोड़ा सा टफ। तो आप क्या करेंगे, पहले डायग्राम समझेंगे। ये आपका एक लूप हो गया, ये लूप का रेडियस हो गया, ये इसमें फ्लो होने वाला करंट हो गया, और मुझे इस पॉइंट पे निकालना है, इस पॉइंट, एक पॉइंट, ये, ये जो लाइन है वो एक्सिस है ना, एक्सिस पे निकालना है ना। अब सेंटर पे तो निकाल चुके थे हम, अंदर तो निकाल चुके थे, अब बाहर आ गए हम, एक्सिस पे फील्ड बताना कि लूप के बाहर एक्सिस के किसी पॉइंट पे क्या फील्ड, और इसकी डिस्टेंस एक्स ले, ये ध्यान रखना। यहाँ पे आर डिस्टेंस नहीं है, यहाँ पे आर रेडियस है, और जब सेंटर पे निकालते थे तो आर ही डिस्टेंस होता था, बट यहाँ पे आर रेडियस है और जिस पॉइंट पे निकाल रहे हैं वो डिस्टेंस एक्स है, that is x. Once again I am repeating, that is x. तो आप क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, तो डेरिवेशन में तो आपको मैंने कहा था चाहे सेंटर पे निकालनी हो चाहे किसी पॉइंट पे निकालनी हो जो एक्सिस पे हो, तो उसके लिए मुझे एक ही ऑप्शन मिलता है और वो ऑप्शन मिलता है बायोट सेवर्ट्स लॉ। बिना बायोट सेवर्ट्स लॉ के तो आप डिराइव कर ही नहीं सकते सर, बिना आप बायोट सेवर्ट्स लॉ के आप डिराइव नहीं कर सकते, you can't derive it, ये ध्यान रखना बेटा। आप एक मिनट जरा माइक भी सही कर लूं, आपको एक बात ध्यान रखना कि आपको बायोट सेवर्ट्स लॉ यूज करना ही पड़ेगा, that is very important point. बिना बायोट सेवर्ट्स लॉ के नहीं हो सकता। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक छोटा सा एलिमेंट यहां पे लेंगे, है ना। बायोट सेवर्ट्स लॉ के लिए क्या चाहिए बेटा, एक स्मॉल एलिमेंट चाहिए। लेकिन ट्रिक ये है कि जब आप एक्सिस में निकालने जाते हो तो एक नहीं लो, दो लो, इससे आसान हो जाता है। छोटे से एलिमेंट एक मत लेना, दो लेना।
अब क्या होता है, जहाँ पे निकालना है वहाँ से एलिमेंट की डिस्टेंस ली जाती है, जहाँ पे निकालना है वहाँ से एलिमेंट की डिस्टेंस ली जाती है। तो ये x है, ये r है, तो ये साफ दिख रहा है कि ये x square plus R square हो गया। X है, r है, तो ये साफ दिख रहा है x square plus R square हो गया। मुझे निकालनी कहाँ पर है, यहाँ पर, इस पॉइंट। क्या निकालनी है, पूरे लूप की मैग्नेटिक फील्ड। तो क्या ट्रिक है, पूरे लूप का तो हम निकाल ही नहीं सकते एक बार में, पहले छोटा सा एलिमेंट लेंगे जिसकी लेंथ डीएल है। अब इसकी इंटेंसिटी डीएल की क्या होगी, डीबी होगी। छोटे से लूप कहाँ पे निकाल रहे हैं, यहाँ पे निकाल रहे हैं। तो अब जो इंटेंसिटी होगी वो इस डायरेक्शन में दिखाएँगे। बोलोगे ऐसे क्यों दिखाया आपने, आपको कैसे पता चला कि ऐसे ही जाएगा। इसकी इंटेंसिटी ऐसे दिखाएँगे। बोलोगे सर आपको ये कैसे पता चला कि ये इंटेंसिटी इधर ही गई, ऐसे क्यों नहीं गई, ऐसे क्यों नहीं गई? क्योंकि मैंने पहली क्लास में पढ़ाया था, याद करो कि मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी पूरे जो डिस्टेंस होता है, जो करंट एलिमेंट होता है, जाके बायो सावर्ट्स लॉ पढ़ना देखना, जो भी डिस्टेंस किसके बीच, जहाँ पे निकाल रहे हो और जहाँ पे एलिमेंट है, जो भी डिस्टेंस है, जो भी डिस्टेंस बनता है उसके परपेंडिकुलर होता है। तो डिस्टेंस अगर ये बन रहा है तो इसके परपेंडिकुलर यू जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आखिर इंटेंसिटी ऐसे ना जाकर ऐसे क्यों गई, क्योंकि बायो सावर्ट्स लॉ का आपको पता है फॉर्मूला मैंने पढ़ाया था, dB is equal to mu naught, vector form में क्या पढ़ाया था, mu naught upon four pi, first video देखना, first video, I dl cross R upon R cube. अब फिर मैंने पढ़ाया था कि देखो ये इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट है, तो जो इंटेंसिटी है ये देखो इसके भी परपेंडिकुलर होगा और इसके भी होगा। ये क्या था, डिस्टेंस इसके बीच, एलिमेंट और पॉइंट के बीच जहाँ आप निकाल रहे हो वो वहाँ डिस्टेंस आर था, यहाँ वो डिस्टेंस क्या बन रहा है इस डायग्राम के हिसाब से, under root x square plus R square. मैंने कहा था ना कि ये जो इंटेंसिटी है ये इन दोनों का क्रॉस का रिजल्ट है, तो इंटेंसिटी जो करंट एलिमेंट है इसके भी परपेंडिकुलर होगा और जो डिस्टेंस बन रहा है किसके बीच डिस्टेंस बन रहा है बेटा, ये किसके बीच डिस्टेंस होता है, एलिमेंट और उस पॉइंट के बीच का, तो जो कि यहाँ पर under root x square plus R square है, यहाँ निकालना है, यहाँ एलिमेंट है, इसलिए इंटेंसिटी इस डिस्टेंस के, इसलिए इंटेंसिटी इधर से इस डिस्टेंस के परपेंडिकुलर ही शो करना है। That's why I am showing like this. ये है पॉइंट। अब यहाँ पर क्या होगा, सुनो, ये तो मैंने आपको आइडिया दे दिया, ध्यान से सुनो। अब यहाँ पे क्या होगा बेटा, अब यहाँ पर क्या करेंगे, ध्यान से सुनना। अब यहाँ पर पहले हम इंटेंसिटी की वैल्यू लिख देते हैं। क्या फॉर्मूला होता है? Mu naught upon four pi I D L sine theta किसके बीच होता है पता है ना? थीटा होता है एलिमेंट और डिस्टेंस। मैंने क्या कहा, ये जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस इंटेंसिटी और डिस्टेंस और एलिमेंट, ये दोनों आपस में 90 डिग्री पे। बोलोगे आपको लगी नहीं, कहाँ लग रहा है सर ये डिस्टेंस, ये एंगल किसके बीच होता है? जो थीटा होता है किसके बीच? ये डिस्टेंस और एलिमेंट के बीच। तो सर डिस्टेंस यूँ आ रहा है, एलिमेंट भी यूँ है, कहाँ परपेंडिकुलर है सर? ये लूप ऐसे है, सारी डिस्टेंस सामने से आ रही है, सामने से, सामने वाले थ्री में है ये सारा डिस्टेंस, सब 90 डिग्री पे, आपको पता नहीं चल रहा है ये और ये 90 डिग्री पे। साइन 90 क्या फॉर्मूला होता है बायोट सावर्ट्स लॉ से? Mu naught upon four pi I D L sine theta और अपॉन are square. Are का मतलब क्या होता था फॉर्मूले में? Distance of point from the element, point from the element, ये है डिस्टेंस, इसका स्क्वायर। यस, ये जो आपने फॉर्मूला पढ़ा है बायोट सावर्ट्स लॉ, वो फॉर्मूला किसके लिए होता है इंटेंसिटी का? स्मॉल एलिमेंट के लिए, स्मॉल एलिमेंट के लिए। किस पॉइंट पे निकाल रहे हैं? इस पॉइंट पे निकाल रहे हैं। क्या फॉर्मूला होता है? Mu naught upon four pi, फिर होता है आई, फिर होता है डीएल, फिर होता है साइन थीटा। साइन थीटा किसके बीच एंगल होता है? वो एलिमेंट और जो डिस्टेंस लेते हैं पॉइंट और एलिमेंट के बीच, जो भी डिस्टेंस आपको शो हो रहा है इसके और इसके बीच, ये तो 90 है ही नहीं है। थ्री में देखो ये लूप का प्लेन है और ये सब सामने से थ्री में आ रहा है, और अपॉन डिस्टेंस नीचे आर का स्क्वायर, are का मतलब डिस्टेंस पॉइंट और एलिमेंट के बीच जो इसका स्क्वायर। तो साइन 91 हो गया, आ गया mu naught upon four pi I D L और इस डिस्टेंस का स्क्वायर कितना हो जाएगा बेटा? X square plus R square. Yes, ये आ गया मैग्नेटिक फील्ड किसका? एक स्मॉल एलिमेंट का, बस छोटे से एलिमेंट का इस पॉइंट। अब आप बोलोगे सर तो इंटेंसिटी वहाँ पर आ गई, हमें तो पूरे लूप का निकालना है, तो जब इंटेंसिटी आ गई तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इंटीग्रेट करना पड़ेगा, हमें इंटीग्रेट करना पड़ेगा तभी मुझे पूरा मिल पाएगा। लेकिन यहाँ पे दो दो इंटेंसिटी है तो कैसे इंटीग्रेट करें? पहले इनका नेट निकाला जाए, क्योंकि एक इंटेंसिटी होता तो मैं सीधे निकाल कर इंटीग्रेट कर देता, लेकिन यहाँ पे तो आपने दो दो इंटेंसिटी बना दी है छोटी छोटी, तो पहले सर इन दोनों का नेट निकालो फिर इंटीग्रेट कर देना। अब इन दोनों का नेट कैसे निकाला जाए? दो डायरेक्शन वाली चीज का नेट कैसे निकलता है? अगर एक तरफ है तो प्लस हो जाते, अपोजिट होते तो माइनस हो जाते, और एंगल पे होता, एंगल मुझे पता होता तो अंडर रूट पहले का स्क्वायर प्लस दूसरे का स्क्वायर, जो वेक्टर वाला रूल है, अंडर रूट टू पहला दूसरा कॉस थीटा। बट पंगा है कि ये कितने एंगल पे है ये भी नहीं पता, तो मुझे वेक्टर का कोई रूल समझ में नहीं आ रहा है। तो उसके लिए लास्ट में क्या करेंगे, अपने मर्जी से इसको एक थीटा मान लेंगे। कुछ एंगल आपको लेट करना पड़ेगा, ये ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आप कर पाओगे।
दो वेक्टर, दो डायरेक्शन वाली चीज का नेट कैसे निकलता है? एक तरफ है तो प्लस कर दो, अपोजिट है तो माइनस कर दो, और अगर एंगल पे पता है कि एंगल पे है तो अंडर रूट पहले का स्क्वायर दूसरे का स्क्वायर, टू पहला दूसरा कॉस थीटा, इनके बीच एंगल पता है तो फर्स्ट का स्क्वायर सेकंड का, लेकिन मुझे एंगल भी नहीं पता इनके बीच का, सर कुछ काम नहीं आ रहा है सर। तो मैंने ये पहले भी बताया था वेक्टर में, कभी भी आपको दो डायरेक्शन वाली चीज हो, दो डायरेक्शन वाली चीज हो और उसका आपको नेट निकालना हो और आपको उनके बीच का एंगल भी नहीं पता हो, तब सारे फॉर्मूले जब धरे के धरे रह जाते हैं, तब लास्ट में क्या करते हैं बेटा, एक थीटा मानकर थीटा इधर थीटा लोगे तो इधर भी थीटा ही होगा क्योंकि साइड की लेंथ सेम है, इसके साथ सेम एंगल दिखेगा। अब ये थीटा तो फिर ये भी थीटा हो गया ज्योमेट्री से, ये थीटा तो ज्योमेट्री से ये भी थीटा हो गया। क्या कौन सी ज्योमेट्री से हुआ, कौन सी ज्योमेट्री से हुआ? ना तो ये ऑल्टरनेट है, फिर कैसे थीटा चला गया? ये भी मैंने पहले पढ़ा दिया था, फिर से सुन लो। ये लाइन जो मैंने खींचा है ये इसका परपेंडिकुलर है, इसका नाम ओ रख दो, इस पॉइंट का नाम आप चाहो तो पी रख दो। ये जो लाइन खींचा है वो ओपी का परपेंडिकुलर है, ये फील्ड वाली लाइन इस डिस्टेंस का परपेंडिकुलर है। तो अगर ये और ये, ये और ये, ये और ये आपस में थीटा बना रहे हैं तो ये और ये भी आपस में थीटा बनाएंगे, क्योंकि रूल है अगर ये दोनों लाइन और ये दोनों लाइन, इधर से ये दोनों लाइन और ये दोनों लाइन अगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो सेम एंगल बनता है। ये वाली लाइन ओपी का परपेंडिकुलर, इंटेंसिटी वाली लाइन इस डिस्टेंस का परपेंडिकुलर। तो अगर ये दोनों थीटा पे हैं तो ये दोनों भी थीटा पे होंगे, because ये दोनों और ये दोनों आपस के परपेंडिकुलर हो गया। चलो अब, अब डीबी को क्या करो, रिजॉल्व करो। तो इसका कंपोनेंट ऊपर कितना चला जाएगा एंगल की तरफ, डीबी कॉस थीटा, इधर कितना चला जाएगा डीबी साइन थीटा, इसका इधर कितना आ जाएगा एंगल की तरफ डीबी कॉस थीटा, इसका इधर कितना चला जाएगा, इसका भी चला जाएगा डीबी साइन थीटा। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं पहले इन दोनों का नेट निकाल रहा हूं। ये दोनों एक तरफ होते तो प्लस कर देते, नहीं थे, अपोजिट होते तो माइनस करते, नहीं थे, एंगल पे होते पता होता एंगल तो रूट वाला लगा देता, नहीं एंगल पता है तब मुझे थीटा को लेट करके ये थीटा एज्यूम करके दोनों को इसको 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 रिजॉल्व करना। अब ये दोनों कंपोनेंट साफ दिख रहा है एक दूसरे के अपोजिट है, तो ये दोनों एक दूसरे को कर देंगे कैंसिल, ये तो हो गया कैंसिल। अब बचा ये दोनों कंपोनेंट, तो ये दोनों कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल नहीं कर पा रहा है क्योंकि ये एक तरफ है। तो अब इन दोनों का जो नेट आएगा आ गया two dB sine theta, yes, दोनों को ऐड कर दिया।
मैं पूरे लूप का अभी निकाल नहीं रहा हूं, मैं इन दोनों के एलिमेंट की छोटी छोटी इंटेंसिटी का छोटा सा नेट निकाल रहा हूं। बहुत ड्रामा करना पड़ा इसके लिए। अब बोलोगे सर डीबी की वैल्यू तो पता है, साइन थीटा की वैल्यू भी बता दो। चलो ये भी बता देता हूं बेटा, साइन थीटा की वैल्यू आप ट्रायंगल से निकाल सकते हो। देखो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, क्या है परपेंडिकुलर आर, क्या है hypotenuse under root x square plus r square, r upon under root x square plus r. Sine theta कहां से आ गया? राइट एंगल ट्रायंगल है ये, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। अब क्या करेंगे, सबकी वैल्यू पुट करेंगे। ये दोनों एलिमेंट की इंटेंसिटी का नेट आ रहा है टू, ओके। डीबी, डीबी मतलब ये पूरी वैल्यू, क्या है पूरी value, mu naught upon four pi I dl upon x square plus r square. ये हो गया टू, ये हो गया डीबी, और ये साइन थीटा यहां से रखो, r upon x square plus r square का पावर रूट है, रूट को मैं हाफ लिख सकता हूं, रूट का मतलब हाफ। क्या किया मैंने, रूट को पावर हाफ लिख। अब क्या आया बेटा, दोनों डीबी का नेट, सिर्फ मैथ्स चल रहा है अभी। बोलोगे क्या आया सर, मैं बताता हूं क्या आया। टू से फोर कट गया, mu naught I R upon two pi x square plus r square का पावर, यहां भी पावर पूरे का वन, यहां सेम का पावर हाफ, यहां भी x square plus r square, यहां भी x square plus r square, यहां पावर वन, यहां पावर हाफ, बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाते हैं, one plus half three by two और एक डी। अब बताओ ये जो आया इतना, ये क्या आया नेट, बट पूरे लूप का नहीं आया है अभी, अभी तो इन दोनों छोटे छोटे नन्हे मुन्ने से मैग्नेटिक फील्ड का आया। अब मैं निकालूंगा पूरे का, अब मैं निकालूंगा पूरे का। देखो अब क्या करें, पूरे की निकालने के लिए फील्ड, पूरे एलिमेंट का, पूरे लूप का निकालने के लिए क्या करेंगे, एक्सिस पे इसको इंटीग्रेट करेंगे, जो भी दोनों एलिमेंट का आया है ना उसको इंटीग्रेट करो। इंटीग्रेट, इंटीग्रेट जब करने जाओगे तो साफ दिख रहा है कि कांस्टेंट चीजें बाहर आ जाएंगी, सिर्फ डीएल, ये जो डीएल छोटा सा है वही वेरिएबल है, बाकी डिस्टेंस रेडियस सब फिक्स है। तो ये mu naught I R upon two pi x plus r square का पावर थ्री बाई टू, ये सब बाहर आ गया। इंटीग्रेशन किसका हो गया, डीएल का। डीएल का मतलब इस छोटे से एलिमेंट का।
अब इंटीग्रेशन में लिमिट भी रखना है, तो डीएल की लिमिट क्या होती थी, शुरुआत जीरो से होती थी, और डीएल का मतलब लिमिट कैसे रखा जाता है, मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम। मैक्सिमम का मतलब पूरी वैल्यू कितनी हो सकती है, तो डीएल अगर बड़ा होगा तो पूरी लेंथ को कवर करेगा, तो जीरो से टू पाई are, but मैं रखूंगा जीरो से पाई आर, ये भी पॉइंट है, क्योंकि मैंने इस डेरिवेशन में दो डीएल लिए हैं, एक एलिमेंट नहीं लिया, दो लिया है, दोनों का नेट ये बना है, तो एक की लिमिट तो आधी होगी ना, अगला आधा, आधा इसका, आधा इसका, तो आधे इधर आधे उधर, है ना, शोले फिल्म में डायलॉग था, आधे इधर हो जाओ आधे इधर हो जाओ, वही शोले मूवी है ये। ये डीएल इधर आधा कवर करेगा, ये डीएल आधा इधर कवर करेगा, तो एक डीएल की लिमिट जीरो से पाई आर, टू पाई आर नहीं पाई आर, ठीक है चलो। अब बी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, mu naught I R, dl का क्या हो गया, डीएल इंटीग्रेट होकर एल बनेगा, बाद में लिख देंगे two pi x square plus R square का पावर थ्री बाई टू, और डीएल इंटीग्रेट हो गए, सोचो क्या बनेगा, मैं साइड में लिख दूं, इतना तो पता होना चाहिए। डीएल इंटीग्रेट होकर क्या बनेगा बेटा, एल बनेगा, जीरो से कहां तक रखोगे लिमिट पाई आर, तो सोचो एल के जगह पे अपर लिमिट रख दोगे पाई आर, तो ये हट के सीधे आ जाएगा इंटू पाई आर। क्या हो गया फिर से सोचो, डीएल इंटीग्रेट होकर एल बन गया, लिमिट जीरो से पाई आर, पहले अपर लिमिट रखेंगे, एल के जगह पे क्या है पाई आर माइनस जीरो, यानी पाई आर ही बच जाएगा। अब क्या क्या कट रहा है, पाई से पाई गया, फॉर्मूला आ गया mu naught I R, R दो बार मिलके आर स्क्वायर अपॉन पाई से पाई गया two x square plus R square का power three by two. Yes, ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला होता है, इसको कभी नहीं भूलना। This is very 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 important formula, इसको कभी नहीं भूलना बेटा। कहां पर ये फॉर्मूला है मैग्नेटिक फील्ड का, कहां पर, एक लूप के एक्सिस पर, एक्सिस पर, यहां पर इसकी डिस्टेंस एक्स है और लूप का रेडियस are है। बहुत जगह बुक में एक ही डीएल लेते हैं, एक ही डीबी शो होता है, तो वहां पे नेट टू डीबी साइन थीटा ना होकर एक ही डीबी साइन थीटा रह जाता है और लिमिट फिर जीरो से टू पाई आर. तो बात वही है, यहां से टू हटेगा, लिमिट में टू आ जाएगा, तो वही। पर उससे एक दिक्कत यह है कि इसका एक कंपोनेंट तो है, लेकिन ये कंपोनेंट को कौन कैंसिल कर रहा है ये वाला शो नहीं होगा इधर वाला, इसलिए मैं इजी बनाने के लिए दो एलिमेंट लेता हूं। ये फॉर्मूला आ गया मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का, कहां पर, लूप के एक्सिस। अब किसी ने कहा, एक बार देख लो आप, स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हो।
अब किसी ने कहा कि सर कैसे पता कि आपने सही पढ़ाया है, जरा फॉर्मूला चेक करके बताओ कि हाँ आपने सही पढ़ाया या गलत पढ़ाया, ये जो फॉर्मूला आपने लाया सही है या गलत है, मुझे चेक करना है सर। तो मैं आपको चेक करा देता हूँ। देखो मैं इसको दो मिनट में चेक करा देता हूँ, इसको हटा देता हूँ यहाँ, है ना, इसको हटाया, बेसिक चीज तो आप देखिए, तो मैं चेक करा देता हूँ। कैसे चेक कराता हूँ जरा सुनो। एक काम करो, अगर मैं x को जीरो कर दूं, अगर मैं x जीरो कर दूं तो इसका मतलब ये पॉइंट कहां पे आ गया, सेंटर पे आ गया। अगर x जीरो हो जाए तो ये पॉइंट सेंटर पे आ गया। तो जैसे आप x जीरो करोगे, इसको जीरो कर दोगे तो क्या फील्ड बनेगी देखना जरा, mu naught I R square, x zero कर दो तो टू इंटू आर स्क्वायर का power three by two, square square cut गया, आर क्यूब कट गया, क्या आ गया बताना जरा, आ गया mu naught I upon two R. देखो वही फॉर्मूला आ गया जो सेंटर पे होता है, आ गया ना। जब इसको एक्स जीरो करोगे तो सेंटर पे आ जाओगे, फॉर्मूला सेंटर वाला आ गया। तो ये सेंटर, ये एक्सिस, ये सेंटर पे फील्ड, ये एक्सिस पे फील्ड, कितने डिस्टेंस पे, एक्स डिस्टेंस। बोलोगे सर अच्छा लगा, काफी अच्छा लगा ये टॉपिक, बहुत अच्छी बात है सर, एक आध एग्जाम्पल हो जाए। मैंने कहा क्यों ना हो जाए भाई, कौन मना कर रहा है आपको सर। जैसे मान लो एक लूप यहां है, एक लूप यहां है, ये डिस्टेंस आर है, ये डिस्टेंस आर है, ये डिस्टेंस यहां से यहां तक का टू आर है, इसमें करंट क्लॉकवाइज है, इसमें करंट एंटी क्लॉकवाइज है, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, इसमें करंट एंटी क्लॉकवाइज है। यहां पर फील्ड बतानी है, इस पॉइंट भी आर डिस्टेंस पे है और इससे भी ऑब्वियसली बात है आर डिस्टेंस पे, यहां पर इस पॉइंट, तो ये पॉइंट सेंटर पे तो है नहीं, कहां पर है, एक्सिस पे है। फर्स्ट मान लो, इसे सेकंड है, तो दोनों के एक्सिस पे। क्या फॉर्मूला होता है मैग्नेटिक फील्ड का, फर्स्ट का अगर निकालोगे तो क्या होगा सोचो। ये पॉइंट कहां पर है, जहां पे निकालना है सेंटर पे नहीं है, एक्सिस पे है। कितनी दूरी पे है एक्सिस पे, जो एक्स हम लेते हैं वो कितना है आर। तो क्या होगा फॉर्मूला, म्यू नॉट आई, क्या फॉर्मूला पढ़ाया था, आर स्क्वायर अपॉन टू, अभी दो मिनट पहले पढ़ाया था ना फॉर्मूला, एक्सिस पे क्या फॉर्मूला पढ़ाया था मैंने, दो मिनट नहीं हुआ है, फॉर्मूला भूल गए आप, mu naught I R square radius का square two x square plus R square का पावर थ्री बाई टू, वही फॉर्मूले, बस एक्स का मतलब क्या होता है, एक्सिस पे जहां पे निकाल रहे हो वहां से इसके सेंटर की डिस्टेंस जो कि आर है, तो एक्स के जहां पे आर पुट कर दो, R square plus R square का पावर थ्री बाई टू। कितनी फील्ड आ गई बेटा, mu naught I R square upon R square plus R square, दो दो टू आर स्क्वायर मिल गया।
और उसका पावर कितना? थ्री बाई टू। मैथ, सिर्फ मैथ्स। ये आ गया mu naught I R square, number अलग करो, टू का पावर वन, टू का power three by two, two into two का power three by two, number अलग कर लो। यहाँ आर स्क्वायर का पावर आर स्क्वायर और उसका पावर फिर थ्री बाई टू। सॉल्व कर रहा हूं पूरी तरह, मैं छोड़ नहीं रहा हूं आपके लिए। नंबर अलग, टू का पावर वन, टू का power three by two, R square. अब आता है मैथ्स, तो देखो mu naught I R square, two का पावर वन, टू का power three, two, power base same है, पावर जोड़ दो, one plus three by two, two का power five by two into R square, double double power multiply कर दो तो आर क्यूब। फिर आर स्क्वायर से आर क्यूब कट गया, लास्ट जो रिजल्ट बचा mu naught I upon two का पावर फाइव बाई टू और इंटू आर. यस, ये फील्ड आ गई एक्सिस पे एक लूप की वजह से। सेम लूप वैसा ही है। अच्छा, डायरेक्शन भी बताते हैं, करंट इसमें कैसा है, क्लॉकवाइज, तो इसकी फील्ड होगी इनवर्ड। हो गया। अब हम बात करते हैं, इसकी बात करते हैं दूसरे की फील्ड का। दूसरी, दूसरा लूप ये है, निकालना यहां पर है, एक्सिस ये है, डिस्टेंस अभी भी वही है, यहां भी एक्स इक्वल टू आर ही है, सेम ही रिजल्ट आएगा, कुछ फर्क तो पड़ेगा नहीं। डिस्टेंस अभी भी देखो इस लूप से भी पॉइंट का वही है, तो सिमिलरली बी टू भी आपका वही आने वाला है। तो यहां आया है mu naught I upon two का power five by two into R. बस फर्क है कि इसमें एंटी क्लॉकवाइज है तो इसका करंट, इसकी फील्ड हो जाएगी आउटवर्ड। अब सेम फील्ड आ रही है, इसकी भी वही फील्ड की वैल्यू है, इसकी भी वही है, पॉइंट एक्सिस पे, तो एक्सिस वाला फॉर्मूला चला। तो अब बी नेट कैसे निकालें, बी नेट के लिए क्या करेंगे, अपोजिट है, दोनों को माइनस कर देंगे और वैल्यू सेम है तो आंसर आ जाएगा जीरो। दोनों की नेट फील्ड हो गई जीरो, खत्म। अब मान लो इसी सवाल में ये जो है, ये जो है, अब मान लो इसमें भी करंट में क्लॉकवाइज दे देता, इसमें भी क्लॉकवाइज, इसमें भी क्लॉकवाइज, तो क्या होता बेटा, तो इसका इनवर्ड, इसका भी इनवर्ड आ जाता। उस केस में क्या होता बेटा, नेट प्लस हो जाता, दोनों की फील्ड इनवर्ड है तो नेट प्लस हो जाता। प्लस का मतलब क्या आंसर आता, यानी इन दोनों को ऐड करते इसका डबल आ जाता, इसका डबल, तो क्या आ जाता, two into mu naught I upon two का power five by two into R, है ना, इसका सीधे डबल। अब फिर सॉल्व करना पड़ता, टू का पावर वन ऊपर है, टू का पावर फाइव बाई टू, दो ऊपर भी टू आ गया, नीचे भी टू है, ऊपर नीचे है तो पावर माइनस करते, तो ये ऊपर जाता one minus five by two, यानी आंसर आ जाता टू का power minus three by two Mu naught I by R. तो मैथ्स है सर, क्या किया नहीं समझ में आया। यहाँ भी टू आ गया, यहाँ भी टू आ गया, ऊपर पावर वन, ऊपर पावर फाइव बाई टू, ऊपर नीचे पावर माइनस होता है तो one minus five by two करोगे तो कितना आ जाएगा, minus three by two. Value बदल जाएगी, बाकी आंसर तो। अब ये इनवर्ड है तो ये भी इनवर्ड ही होता, भी इनवर्ड जाएगा। अपोजिट है तो जीरो हो जाएगा, एक डायरेक्शन में है तो दोनों वैल्यू को मैथमेटिकली ऐड कर दोगे, वो तो मैथ्स। ये क्वेश्चन था, बहुत अच्छा आपने देख लिया। तो एक्सिस पे निकालना था दोनों लूप की वजह से। अब मान लो एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब मान लो इसी में आ गया सेम, एक लूप रेडियस आर, दूसरा loop radius R, same point है, यही आर ये आर, सेम एकदम सेम, करंट I इस पॉइंट पे निकाल है तो अभी भी एक्सिस पे ही, इसके भी एक्सिस पे, बस फर्क ये है कि ये लूप ना एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। वो क्या था, एक अभी इससे पहले वाले में क्या था, ये दोनों लूप एक ही प्लेन में थे और निकालना वहां भी कहा था एक्सिस पे ही निकालना था, यहां भी एक्सिस पे ही निकालना है, बट वहां दोनों लूप को प्लानर थे, यहां लूप को प्लानर नहीं है। एक लूप कौन से प्लेन में है, ये वाला लूप वर्टिकल प्लेन में है, और ये लूप कौन से प्लेन में है, ये लूप हॉरिजॉन्टल प्लेन में है। तो वैल्यू तो वही आएगी जो अभी आप सब कुछ डाटा वही है, तो जो B1 की वैल्यू आई थी अभी आया था ना, B1 का वैल्यू जो आया था बेटा टू का power five by two mu naught I upon शायद पाई आर ऐसा कुछ वैल्यू आया था पिछले बारे में देख लेना, ऐसी कुछ वैल्यू आई थी सॉल्व करने पे, जो भी वैल्यू बी वन और बी टू की वैल्यू आई थी वही सब कुछ है डाटा, देख लें क्या दोबारा, आंसर वही आना है बेटा, फिर टाइम ही वेस्ट होगा। चलो देख लेते हैं क्या है, बी वन निकालो या बी टू निकालो, वैल्यू तो सेम ही आना है क्योंकि करंट सेम है, डिस्टेंस एक्सिस पे एक्सिस पे सेम है, mu naught I R square upon two distance x, ये तो है, अरे एक्स यही होता है ना, एक्स क्या होता है, पॉइंट से सेंटर का डिस्टेंस, पॉइंट से सेंटर का distance, x square plus R square, x भी आर है का पावर थ्री बाई टू, यही आया था ना अभी। तो बी वन और बी टू की वैल्यू अभी मैंने जस्ट दो मिनट पहले सॉल्व किया है, दो मिनट भी शायद नहीं हुए हैं, हमने सॉल्व किया था तो क्या आया था, आ गया था टू का पावर टू का power minus five by two और बाकी क्या आया था, mu naught I upon same value आई थी पिछले टू are square हो गया। अब यहां पर क्या है, अब ये दोनों फील्ड आपस में प्लस होंगे माइनस होंगे कुछ नहीं होंगे, मैंने नहीं पढ़ाया था। अगर ये वर्टिकल प्लेन में है ये वाला, तो ये वाली फील्ड हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जाएगी, मैंने आपको पढ़ाया था। और ये वाला हॉरिजॉन्टल प्लेन में है तो ये वाली फील्ड वर्टिकल डायरेक्शन में जाएगी, क्योंकि फील्ड तो हमेशा प्लेन के परपेंडिकुलर होती है।
ये मैंने जब मैं सेंटर पे पढ़ा रहा था, वहाँ भी जब दो लूप के प्लेन परपेंडिकुलर होते थे, याद करो पिछली वीडियो, एक लूप ऐसा होता था, यहाँ भी एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, फ़र्क है यहाँ पे सेंटर पे निकालना था, यहाँ एक्सिस पे निकालना है। तो वहाँ भी मैंने बताया था कि जब दो लूप के प्लेन परपेंडिकुलर होते हैं तो बेटा फ़ील्ड भी जो आती है वो भी परपेंडिकुलर हो जाती है। इसका मतलब यहाँ जो बी नेट निकलेगा, इन दोनों वैल्यू का जो भी लेंदी वैल्यू तो आ रहा है, मैं समझ रहा हूँ, क्या करोगे? अंडर रूट पहले का स्क्वायर प्लस दूसरे का स्क्वायर। अब यहाँ सॉल्व भी मैं कर सकता हूँ, बोलो कर देता हूँ मैं सॉल्व आपके लिए, एक मिनट में सॉल्व कर देता हूँ अगर आपको दिक्कत आ रही है तो। बोलो कैसे सॉल्व करें, सॉल्व कर दें, बोलो करें या नहीं करें? कर देते हैं, चलो क्या आ गया बेटा, under root B one square plus B two square, value तो दोनों की सेम है, दोनों की वैल्यू सेम है ना, तो क्या आ जाएगा, सोचने वाली बात है। टू टाइम्स ऑफ टू का power minus five by two mu naught I upon R का पूरे का होल स्क्वायर। कैसे पूरे का होल स्क्वायर आया सोचो, है तो वैल्यू सेम, दोनों सेम है, तो इसका पूरे का होल स्क्वायर आ जाएगा और दो सेम है तो जुड़ के आगे टू आ जाएगा। मैथ्स है पूरी तरह से बेटा। अब क्या होगा, बोलोगे सर ये रूट टू रह जाएगा और बाकी पूरा स्क्वायर रूट से खत्म हो जाएगा, तो टू का power minus five by two और ब्रैकेट में mu naught I upon R. फिर बोलोगे सर ये रूट टू का मतलब टू का पावर हाफ होता है सर, बिल्कुल, टू का पावर यहाँ माइनस फाइव बाई टू है सर, बिल्कुल, और यहाँ पे mu naught I upon R है सर, बिल्कुल। अब बेस सेम आ गया, फिर फिर दोनों पावर ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे, क्या पावर है one by two minus five by two, कितना आ जाएगा minus four by two minus two, यानी टू का पावर माइनस टू आ जाएगा। आप देखो कितना आ जाएगा टू का पावर, देखो पावर ऐड करो ना बेटा, one by two minus five by two, one minus five minus four by two minus two, mu naught I upon R. ये टू अपॉन माइनस टू को नीचे लाओगे तो वन अपॉन टू का पावर टू, यानी आंसर आ जाएगा mu naught I upon four R, two upon two. मैंने पूरा सॉल्व कर दिया, ये आंसर होगा नेट यहां पर, यहां पूरा मैथ्स। कैसे मैथ्स, दोनों वैल्यू सेम आई, सेम ही आएगी क्योंकि डिस्टेंस वगैरह सब सेम है। और जब फील्ड के प्लेन, जब, जब फील्ड बेटा जब प्लेन परपेंडिकुलर है तो फील्ड भी परपेंडिकुलर हो जाती है। और दो परपेंडिकुलर का नेट पहले भी बता चुका हूं ना, प्लस ना माइनस अंडर रूट करके दोनों वैल्यू का अंडर रूट करके स्क्वायर करोगे तो ये, ये पूरा तो स्क्वायर से बाहर आके वही रह जाएगा और टू का रूट टू हो जाएगा क्योंकि डबल हो जाएगा ना। फिर टू का पावर हाफ, टू का power minus two, base same है, पावर ऐड करोगे माइनस टू, टू का पावर नीचे आएगा प्लस टू और ये four. This is the final answer.
तो अब आपने देखा, अब आपने फील किया कि हमने पिछली क्लास में आपको लूप के सेंटर पे पढ़ाया था, लूप के सेगमेंट वाले के सेंटर पे पढ़ाया था। आज मैंने लूप के एक्सिस पे पढ़ा दिया। यस, मैग्नेटिक फील्ड छोटे से एलिमेंट का पढ़ा दिया, पूरे वायर का पढ़ा दिया, सर्कुलर लूप के सेंटर पे पढ़ा दिया, सेगमेंट के सेंटर पे पढ़ा दिया, और आज पूरे लूप के एक्सिस पे पढ़ा दिया, डेरिवेशन करा दिया, क्वेश्चंस करा दिया। बस आपको मेहनत करनी है बेटा, वीडियो देखना है, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब कर दें, आगे भी शेयर कर दें, और कुछ नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी बात, अच्छा रिजल्ट चाहिए आपसे। अगर मैंने पढ़ाई हुई चीज़ से आपका अच्छा रिजल्ट होता है तो वही मेरे लिए बेस्ट फीस है, नथिंग। आप रिजल्ट अच्छा करें। जितने भी बच्चे वीडियोस देखते हैं, बाहर के बच्चे, दिल्ली से बाहर, अदर स्टेट, अदर कंट्रीज जितने भी हैं, सब देखें और यूज करें और खूब अच्छे से पढ़ाई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम नेक्स्ट वीडियो में आते हैं बेटा नए टॉपिक के साथ। तब तक वेट करो और एंजॉय करो, पढ़ाई भी करते रहो, खुश रहो। Thank you very much.